तो हेलो गाइस, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त यश। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं वर्ल्ड ऑफ टैंक्स BLITZ में एक बंकर के बारे में बात करने। जी हाँ दोस्तों, बंकर सामने देख लो, बंकर खड़ा हुआ मेरे, बहुत ही हाई प्रोफाइल, बहुत ही खतरनाक दिखने वाला एक बंकर जो कि यूएसए टेक्ट्री का है और ये टीयर नाइन में तुम लोग को मिल जाएगा जब तुम लोग ई थ्री ग्राइंड करोगे। अब यार बात करूँ इस बंकर की तो लोग इसको जनरली स्किप कर देते हैं और मैं भी पर्सनली स्किप ही कर दूंगा। और तुम लोग यहाँ पर बहुत ही रिक्वेस्ट कर रहे थे तब मैंने यहाँ पर ये वीडियो लेके आ रहा हूँ, नहीं तो ये टैंक कुछ खास नहीं है यार। और जनरली मैं सबको सजेस्ट करूंगा कि इसको स्किप कर दे क्योंकि यार ये बहुत ही बड़ा पेन इन द एस है। और सबसे बड़ी बात क्यों है ऐसा मैं ये बता देता हूँ। देखो बात करें इस टैंक की ना, तो फिर इस टैंक के पास बहुत सारी अच्छाइयाँ थीं, लेकिन यार वो रह नहीं जाती हैं जब तक तुम लोग टॉप या फिर बॉटम टीयर में ना आ जाओ या तो अच्छे प्लेयर्स के सामने ना आ जाओ। वो सारी जो खूबियाँ इसकी वो खामियां में बदल जाती हैं। अब बात करें इसके इंजन की, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना, स्पीड यार बहुत कम है, सिर्फ 17 किलोमीटर पर आवर इसका मैक्सिमम स्पीड है। और साथ में यार ये बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करता है वहाँ तक पहुँचने में, ये ट्रेवर्स करने में बहुत प्रॉब्लम करता है, इसका स्पीड अच्छा नहीं है, एक्सेलरेशन अच्छा नहीं है, यानी कि स्पीड की तो बात ही करो मत। और यार ठीक है, मतलब मान लो हम लोग ये एक्सपेक्ट करेंगे कि ठीक है यार बंकर टैंक है, बहुत ही ज़्यादा प्रो, हाई प्रोफाइल आर्मर ये कैरी करता है, तो फिर इसका स्पीड अच्छा नहीं होगा यार। लेकिन आर्मर की बात करूँ तो आर्मर भी सही नहीं है। अब देखो टीयर एट के मैच मेकिंग में जाओगे तब तो ठीक है, थोड़ा कई हद तक काम चल जाएगा, अच्छा परफॉर्म कर देगा कि तुम लोग यहाँ पे लोग पेनिट्रेट नहीं कर पाएंगे, स्ट्रगल करेंगे। लेकिन यार जैसे ही तुम लोग टीयर नाइन के मैचअप में आओगे या तो टीयर टेन के मैचअप में आओगे ना, और जो लोग समझते हैं इस टाइम को कहाँ पे पेनिट्रेट करना है वो बड़े आसानी से बटर कर जाएंगे। यार इसका पूरा लोअर प्रोफाइल, जितना भी लो प्रोफाइल है और जितना भी नीचे का लोअर प्लेट है ना, ये सारा पेनिट्रेबल है आराम से। गोल्ड शेल से तो पूरा एरिया इजीली पेनिट्रेबल हो जाता है, बहुत बड़ा मैसिव है भी, साथ में बड़े बड़े हैच हैं। ऊपर से अगर कोई हाई प्रोफाइल टैंक यानी कि ऊपर से कोई टैंक देख रहा है तो बड़े आसानी से पेनिट्रेट कर देगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। साइड से भी कुछ खास नहीं है, कभी कभार बाउंसेस मिल जाएंगे लेकिन कुछ नहीं। और बाकी यूएसए के टैंक्स की तरह इसमें भी यार पीछे से बिल्कुल ही एची पेनिट्रेट कर देगा और मतलब बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाता है इसके आर्मर से बटर करना अगर तुम लोग जानते हो कि इसको कैसे डील करना है। स्लो टैंक तो ये है ही, लेकिन इसके साथ इसका गन भी प्रॉब्लम है। अब देखो गन की बात करूँ तो जो ये टॉप टीयर का गन है जो कि सेकंड टॉप पे है, वो यहाँ पे एमिंग टाइम दे देता है फोर सेकेंड का, जो कि एवरेज है। डिस्पर्शन ठीक ठाक है पॉइंट थ्री सिक्स फोर। उसके बाद डैमेज पर मिनट अच्छा है एक्चुअली ट्वेंटी एट हंड्रेड पे। और फिर आर्मर पेनिट्रेशन भी अच्छा है twenty, twenty eight, three hundred पे स्टैंडर्ड के साथ, और बाकी थ्री फिफ्टी के साथ यहाँ पे प्रीमियम पेनिट्रेशन। और एवरेज डैमेज की बात करूँ तो 400। उसके बाद यार देखो लिमिट जो है गन लिमिट यानी कि डिप्रेशन वो है पाँच डिग्री का। तो बाकी सब ठीक है इस टैंक का, लेकिन जो इसका स्पेशल चीज़ होता है ना, जो कि लोग इसको पसंद करते हैं ड्राइव करना, यानी कि जो लोग इंथुसियास्टिक हैं या तो कह सकते हो थोड़ा सा ऐसे हैं कि इसको पसंद करेंगे, थोड़ा सा खेलना पसंद करते हैं, लोगों को बुली करना पसंद करते हैं, तो वो ये टैंक का इस गन को यूज़ करते हैं जो कि 640 अल्फा डैमेज यूज़ करता है। मतलब भाई साहब सोच सकते हो 640 हाई हिट, वो भी टीयर एट पे, क्या ही गजब का शॉट लेगा भाई। लेकिन प्रॉब्लम वही है यार, तुम लोग इसको ग्राइंड कर रहे हो, इतना ये पेन वैसे ही देगा जब तुम लोग स्पीड नहीं कंट्रोल कर पाओगे भाई। मतलब लिटरली मैं बताऊं, जब तक तुम लोग सामने बैटल फील्ड पे पहुंचोगे ना, दो चार बंदे तुम्हारे मतलब कि अच्छा खासा डैमेज ले चुके रहेंगे, या तो वो डील कर चुके होंगे या तो अपने ऊपर ही ले चुके होंगे। तो बहुत ज़्यादा यार स्ट्रगल करता है। और मैं तुम लोग को पर्सनली खुद भी बोलूँगा कि इस टैंक को स्किप कर दो, ठीक है। मान लो स्किप करने का तुम लोग पास पैसा नहीं है, नहीं कर सकते हो स्किप, तो मैं कैसे खेलना है इस टैंक को मैं बताता हूँ आज। सबसे पहले तो तुम लोग को ये टॉप टियर का गन जरूर से करना है, क्योंकि इसका ये टीयर एट का गन बिल्कुल ही रद्दी है। मतलब कि इसको अगर यूज़ किया ना तो समझ लो कि तुम्हारा खेलने का कोई मतलब ही नहीं है, गेम तोड़ के फेंक दो, अपने इंस्टॉल मतलब कि अनइंस्टॉल कर दो, ठीक। और टीयर टेन को सबसे पहले ग्राइंड करो, सबसे इंपॉर्टेंट है। बाकी हम चलते हैं सीधे यहाँ पे एक रिप्ले में, और मैं बता दूँ कि मैं इस टैंक को ओन नहीं करता, मैं इतना हाई मतलब कि नहीं ले सकता भाई इतना ज़्यादा स्ट्रेस अपने ऊपर, तो मैं तो ओन करता ही नहीं हूँ। तो हम रिप्ले चलते हैं, अपने दोस्त के रिप्ले में मैं चलूँगा और दिखाता हूँ कि कैसे इस टैंक को खेलना है कि तुम लोग इस टैंक को किसी तरीके से काम चला सको। तो दोस्तों देख सकते हो हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे हमारे रिप्ले में, और डेफिनेटली एक चीज़ ने तुम लोगों ने सबसे पहले ध्यान दे ही दिया होगा, इसका स्पीड। जी हाँ, ट्वेंटी किलोमीटर पहुँच तो जा रहा है, लेकिन यार ट्वेंटी किलोमीटर, सच बताना क्या तुम लोग को लगता है कि ट्वेंटी किलोमीटर स्पीड अच्छा है? मतलब भले ही ये टैंक है, आर्मर कैरी करता है यार, लेकिन वही बात है ना, लोग जानते हैं जहाँ पे पेनिट्रेट करना है वो बड़े आसानी से पेनिट्रेट कर देते हैं। और एक और बात, यहाँ पे वैसे हमारा जो दोस्त है वो यहाँ पे अपना टॉप टियर का गन यूज़ कर रहा है, बिल्कुल टॉप टियर वाला। मैं नहीं जानता वो उसने ये क्यों ग्राइंड किया, लेकिन जो भी मतलब होगा, रीज़न होगा आई I mean mean, वो देखा जाएगा। बाकी एक और चीज़ यहाँ पे फ़ायदे वाली ये है कि ये हमारा दोस्त टॉप टियर पे है, यानी कि टीयर नाइन का है और ये टीयर एट का मैच मेकिंग है। और मैंने तुम लोग को बताया कि जब टीयर एट के मैच मेकिंग पे आओगे तुम लोग तो तुम लोग डेफिनेटली कुछ ना कुछ कर सकते हो, बट वो जो कुछ ना कुछ है ना वो बदल जाता है कुछ भी नहीं पे जब तुम लोग टीयर टेन के मैच मेकिंग पे आते हो। तो स्टार्टिंग में ही हमारे टीम टीम जो है वो इतनी अच्छी है, हमारी टीम इतनी शानदार है कि उन्होंने एक प्लेयर ऐसे ही लूज़ कर दिया। लेकिन यार ये चीज़ ये चीज़ जो अभी तुमने देखा नौ सौ पंद्रह डैमेज एची के साथ, खुद ही सोचो यार 915 डैमेज एची के साथ। अभी देखो एक और शॉट लेंगे, ये स्टैंडर्ड सेल के साथ 640 डैमेज। एक टीयर एट के ऊपर तुम लोग 640 डैमेज का एवरेज शॉट फायर कर रहे हो।
भाई कोई भी डर के भाग जाएगा। लोग पैनिक कर जाते हैं, इसीलिए इसमें कुछ नहीं कर पाते हैं। इसीलिए ये जो टॉप का गन है ना, यही एक ऐसा चीज़ है जो कि इस टैंक को बचाए रखता है। नहीं तो यार कोई इसको ड्राइव करना पसंद नहीं करे, मैं लिख के दे दूँ। तुम लोग खुद बताओ कि कितने बार तुम लोगों ने इस टैंक को देखा है बैटल फील्ड पे। एक और बहुत ही खतरनाक हाई अल्फा शॉट लिया हमारे दोस्त ने और एनिमी टीम के ऑब्जेक्ट को बिल्कुल ही मतलब क्या है, वो बंदा कुछ कर ही नहीं सकता था, भाग रहा था बस, किसी तरीके से भाग रहा था वो, बस मतलब कि समझ लो उसका खेल पूरा ख़त्म हो गया। अब देखो यहाँ पे हमारा दोस्त सोचेगा कि चलो चलते हैं, देखते हैं किस पर शॉट ले सकते हैं। एस एम वी आ रहा था उधर से, तो उसने कहा चलो पूरा क्लाइंब करने से अच्छा एस एम वी के ऊपर ही शॉट लेते हैं। तो एस एम वी के ऊपर हमारा दोस्त शॉट लेने जाएगा, aim aim aim, of course यहाँ पे वैसे वो लगता है अपनी हमारे दोस्त ने ये बिल्कुल भी अच्छा शॉट नहीं लिया, मैं ये चीज़ मानूंगा, क्योंकि वो शॉट कभी नहीं लगने वाला था भाई, ऐसे शॉट नहीं लगते हैं। ऊपर से एस एम वी का आर्मर अच्छा खासा है, उसका टरेट आर्मर, तो नहीं लगने वाला था, ठीक है, ये गलती हो गई। बाकी आगे चल रहा है हमारा दोस्त और देखता है, देख रहा है कि क्या कर सकता है एक्चुअली में, और वहाँ पे आई एस यू भी उसको दिख रहा है जिसकी तरफ वो जा रहा है, लेकिन ऑफ कोर्स स्पीड, जो मैंने हमेशा कहा है, स्पीड बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। अब यहाँ पे आई एस यू हमारे दोस्त को दिखा और ये बहुत बड़ी गलती एक और हमारे दोस्त ने किया यार, एक ही शॉट बड़े आसानी से 900 डैमेज के साथ उस आई एस यू को वन शॉट ख़त्म कर सकता था, बट नहीं, अब मतलब ठीक है, होता है यार, चलो होता है, कोई नहीं। नॉर्मल चल लेगा हमारा दोस्त उसके ऊपर, जो कि लो रोल है, ऑफ कोर्स लो रोल, बहुत लो रोल नहीं, लेकिन फिर भी हाई रोल होता तो ख़त्म हो जाता, बट यार लो रोल हो गया, कोई नहीं। आई एस यू अभी भी बचा हुआ है और ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि आई एस यू ही एक ऐसा टैंक है जो कि उसको बटर कर सकता था, बट वो अब नहीं बचा है तो ब्ला। अभी देखो यार सिचुएशन टू वर्सेस फोर का है, टू वर्सेस फोर का सिचुएशन है और इस टैंक के साथ ये सिचुएशन होना तभी तुम लोग जीत सकोगे अगर सामने वाले बंदे नूब हो। और यहाँ पे तुम लोग को कुछ ऐसे ही देखने को मिलेगा, मतलब एक्सट्रीमली लकी बैटल जहाँ पे टीयर एट है, टॉप का गन है तुम्हारे पास, बंदे नूब हैं, ऑफ कोर्स यार हेवन, मतलब कि मैच मेकिंग इन हेवन होता है ये। तो फिर देखो यहाँ पे एक और शॉट बढ़िया सा हमारा दोस्त लेगा 708 डैमेज का, उफ 708 डैमेज का, वो मैक्स रोल भी नहीं था, वो हाई रोल था भाई साहब। ऐसा भी कोशिश करेगा यहाँ पे हमारे दोस्त के कपूला को हिट करने का, और जो हमारा दोस्त कराना काम ये तुम लोग को ज़रूरी है करना, वो है विगल करना थोड़ा बहुत, हालांकि विगल ये होता ही नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत ट्राई कर सकते हो। और हमारा दोस्त तुरंत तुरंत ही मतलब इस तरीके से आकर के ई सेवेंटी फाइव की तरफ मुड़ गया। लकली ई सेवेंटी फाइव यहाँ पे उसके बैक में नहीं आ पाया क्योंकि वहाँ पे एस एम वी का डेड बॉडी पड़ा था, नहीं तो यार अगर एस एम वी वहाँ पे उसके पीछे आ जाता ना, एस एम वी नहीं I mean tiger two, E seventy five I mean, तो फिर समझ लो हमारे दोस्त का खेल ख़त्म हो जाता वैसे ही। तो फिर यहाँ पे एक और लकली लकी चीज़ हुआ उसके लिए। अब यहाँ पे हमारा दोस्त बेस कैप्चर कर रहा है और देख रहा है कि क्या वो क्या कर सकता है, मतलब देखो जैग एक ऐसा टैंक है एनिमी टीम में जो बचा है जो कि कुछ कर सकता है। बाकी टी फोर्टी फोर भी एक्चुअली उसके पीछे अगर आ गया तो कुछ ना कुछ ज़रूर कर सकता है। बट अभी हमारा दोस्त देख रहा है कि वो यहाँ पर कैसे इन लोगों को वेट कर सकता है। तो हमारा दोस्त यहाँ पे ट्राई करेगा जैक के ऊपर शॉट लेने का और एक और लकी शॉट, ये भी लकी शॉट था भाई, बहुत लक साथ दे रहा आरएनजी तो एकदम मतलब कि भाई के साथ है पूरी तरीके से। और ये हमारा भाई देखो मुड़ के इधर आ रहा है। टीयर एट का tank of course T forty four struggle कर रहा है पेनिट्रेट करने में, जैसा मैंने कहा था ऑफकोर्स टीयर एट वाले बंदे स्ट्रगल कर सकते हैं अगर उनके पास हाई पेन ना हुआ, जैसे कि टी फोर्टी फोर कर रहा है। तो हमारे दोस्त ने एक अच्छा सा शॉट लिया टी फोर्टी फोर के ऊपर और अब यहाँ पे ये आ रहा है इस साइड में। देखो जैग एक्चुअली में यार बड़े आसानी से पेनिट्रेट कर सकता है हमारे दोस्त को, लेकिन वो उतना अच्छा प्लेयर नहीं है। लेकिन मैंने बताया था ना हाई प्रोफाइल वाली बात, जैक का प्रोफाइल हाई है तो फिर वो उसके कपूला को बड़े आसानी से हमारे दोस्त को पेनिट्रेट किया उसने। देखो फिर से वही बात हुआ, फिर भी हमारे दोस्त ने किसी तरीके से यहाँ पे जैक को ख़त्म किया क्योंकि उसका डीपीएम अच्छा है, जो कि मैंने बोला। टी फोर्टी फोर बिल्कुल भी अच्छा प्लेयर नहीं था, मैं लिख के दे सकता हूँ तुम लोग को ये, क्योंकि यार अगर कोई भी मीडियम टैंक होता है इस सिचुएशन में तो वो डेफिनेटली बड़े आसानी से हमारे दोस्त के पीछे आ जाता और खेल ख़त्म हो जाता। लेकिन वो नूब था, हमारे दोस्त ने अपना काम किया और बहुत ही शानदार विक्ट्री यहाँ पे निकल के आया, जो मास्टरी था ऑफ कोर्स। और हमारे दोस्त ने यहाँ पे डील किया सात हज़ार छः सौ डैमेज। तो देखा दोस्तों तुम लोगों ने कि कितना ही अच्छा परफॉर्म कर सकता है T नाइन्टी फाइव, गिवन कि वहाँ पे बंदे नूब हो, तुम हायर टीयर पर हो, तुम्हारे पास जो गन हो वो ये वाला हो, और जो मीडियम टैंक हो एनिमी टीम के और लाइट टैंक हो वो इतने ज़्यादा नूब हो कि वो तुम्हारे पीछे भी ना आ पाए, सामने से शॉट लें। तो इस तरीके के गेम में ही सिर्फ तुम इस टैंक में अच्छा परफॉर्म कर सकते हो, नहीं तो यार ये टैंक मेरे हिसाब से बिल्कुल भी वर्थ नहीं है। और जो इसका ये वाला गन है कोई भी नहीं डरने वाला, लिख के ले लो। इस वाले गन से लोग डरते हैं इसलिए पैनिक कर जाते हैं, लेकिन इस गन से कोई नहीं डरने वाला। हालांकि यार ये बहुत इंपॉर्टेंट टैंक है क्योंकि यार ये लाइन में आता है ई थ्री के, और डेफिनेटली मैं बता दूँ E three one of the most O P, one of the most O P tech tree tank है, क्योंकि आर्मर जो गजब है भाई, इसका कपूला मतलब कि पेनिट्रेबल है ही नहीं, इतना मुश्किल होता है ना इसका कपूला को पेनिट्रेट करने में। तो डेफिनेटली यार ये टैंक अच्छा नहीं है, लेकिन ये लाइन बहुत अच्छा है। लेकिन ये जो पूरा लाइन है ये बहुत ही ज़्यादा पेनफुल है, मोस्ट पेनफुल नहीं लेकिन फिर भी काफ़ी ज़्यादा पेनफुल है। इसीलिए इस टैंक को जब भी खेलो तो फिर कोशिश करो कि किसी तरीके से बस अपने टीम के सामने रहो, अपने टीम के साथ रहो, एनिमी टीम के बिल्कुल सामने रहो और फ्लैंकिंग से बस बच सको किसी भी तरीके से। बाकी यार ये टैंक काफ़ी ज़्यादा लक पर डिपेंड करेगा, आरएनजी पर डिपेंड करेगा और मैच मेकिंग पर डिपेंड करेगा, क्योंकि मैंने बताया ये बहुत ईजिली पेनिट्रेबल एरिया है पूरा इसका लोअर प्लेट, और लोग इसको पेनिट्रेट कर देंगे अगर वो नूब ना हुए या तो वो जानते ना हो तो। बस यार यही था आज का ये वीडियो T95 के ऊपर। और डेफिनेटली मैंने बताया जैसा T95 एक अच्छा टैंक है, तुम लोग का ट्राई कर सकते हो। अच्छा टैंक नहीं है, मतलब T95 एक अच्छा टैंक नहीं है, लेकिन टीयर टेन के गन के साथ ये कुछ काम करके दे सकता है। तो तुम लोग की जैसी मर्जी तुम लोग करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं करना तो अच्छा नहीं कर सकते। मैं तो पर्सनली कभी नहीं इसको ग्राइंड करूँ और हमेशा इसको स्किप कर दूँ। बाकी दोस्तों यार आज की वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। मैं मिलता हूँ तुम लोग से अगली वीडियो में। आज तुम लोग को पता चल गया T95 कैसा है, कमेंट में पूछ लेना कुछ डाउट होगा तो। मैं मिलता हूँ तुम लोग से अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and see ya.